कहा तो यही जा रहा है कि उनकी नाराजगी Vijay Rupani की सत्ता को ले डूबी और इस वक्त गुजरात के सियासी गलियारों में सबसे बड़ा सवाल भी यही पूछा जा रहा है कि कौन है वो जिनकी नाराजगी से भाजपा हाईकमान को चुनाव से एक साल पहले ये फैसला लेना पड़ा। कानाफूसी में कोई मोदी शाह का नाम ले रहा है तो कोई भाजपा की मातृ संस्था RSS का नाम ले रहा है, लेकिन जानकारों का कहना है कि सीएम बदलने जैसा कोई भी फैसला भाजपा में अचानक नहीं लिया जाता है। इसमें पार्टी संगठन का फीडबैक, संघ की राय, प्राइवेट एजेंसी के सर्वे के अलावा और भी कई ऐसे सोर्सेज होते हैं जिनके पत्तों को फेंटने के बाद बदलाव का फैसला लिया जाता है। इसमें कोई शक नहीं कि Vijay Rupani Amit Shah के बहुत खास थे और शायद इसीलिए उन्हें PM Modi ने हटा दिया। ये इस बात का संकेत देता है कि सिर्फ खास होने से अब काम नहीं चलेगा, आपको परफॉर्म भी करना पड़ेगा और जो परफॉर्म करेगा वो ही टिकेगा। रूपाणी की प्रशासनिक क्षमता को लेकर लगातार सवाल खड़े हो रहे थे। केंद्रीय नेतृत्व रूपाणी के परफॉर्मेंस से संतुष्ट नहीं था, लिहाजा ये तय किया गया कि राज्य में अगर लीडरशिप के खिलाफ विरोध है तो उसे खत्म किया जाए, चुनाव तक का इंतजार न किया जाए। दूसरा, संघ का जमीनी सर्वे Vijay Rupani की विदाई का बड़ा कारण बना। RSS सूत्रों की माने तो गुजरात चुनाव के लिए भाजपा को एक ऐसा चेहरा चाहिए जिस पर कोरोना के दौरान राज्य में हुई अव्यवस्था का दाग धुल जाए, एक अच्छा स्पीकर हो और जो चुनाव में गुजरात की जनता को साध सके। इस सांचे में रूपाणी फिट नहीं बैठ रहे थे। कोरोना काल में हुई अव्यवस्था का ठीकरा फोड़ने के लिए भाजपा और संघ को एक सिर चाहिए था। रूपाणी जैसे आज्ञाकारी नेता के सिर इसका ठीकरा फोड़ दिया गया और मोदी शाह की जोड़ी ने जनता को जता दिया कि मुख्यमंत्री के कामों की समीक्षा के आधार पर उन्हें हटाया गया है। दरअसल इसी साल जनवरी में अहमदाबाद में RSS की बैठक में भाजपा नेताओं के कार्यों की समीक्षा हुई थी। इसके बाद ही रूपाणी को इस्तीफे का संदेश भी दे दिया गया था, लेकिन उन्हें जनवरी फरवरी 2022 तक का वक्त दिया गया था। संघ के सूत्रों की माने तो 28-29 अगस्त को हुई गुप्त बैठक में सरसंघ चालक Mohan Bhagwat ने रूपाणी से साफ-साफ कहा था कि कोरोना काल में गुजरात की छवि को भारी क्षति पहुंची है। इतना ही नहीं, पिछले चुनाव में भाजपा 99 का आंकड़ा जैसे तैसे छू सकी। दोनों बातों का गुजरात की जनता पर गहरा असर पड़ा है। अब आप जितने दिन पद पर बने रहेंगे, मतदाताओं की नाराजगी उतनी ही गहरी होती चली जाएगी। लिहाजा जितनी जल्दी हो पद छोड़ दीजिए।
RSS की सितंबर के दूसरे पखवाड़े में बैठक प्रस्तावित है। इस बैठक में संघ नए मुख्यमंत्री के साथ चुनावी रणनीति पर अंतिम मसौदा तैयार करना चाहता है। इतना ही नहीं, रूपानी से पाटीदार आंदोलन का गढ़ रहे सौराष्ट्र में अपना दबदबा बढ़ाने की उम्मीद की गई थी। रूपानी को जब अगस्त 2016 में Amit Shah ने मुख्यमंत्री के तौर पर चुना तो लग ऐसा ही रहा था कि वे पाटीदार आंदोलन को दबा देंगे, पर ऐसा हुआ नहीं। इसके अलावा पिछले विधानसभा चुनाव के आंकड़े भी इस बात की ताकीद कर रहे हैं कि बहुत ही मामूली अंतर से जिन 18 सीटों पर भाजपा को जीत मिली थी, उस पर यदि एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर चल गया तो आगामी चुनाव में भाजपा इक्यासी सीटों में सिमट कर सत्ता गंवा बैठेगी। बहरहाल अब देखना ये होगा कि गुजरात में भाजपा के मुश्किल वक्त को नए नवेले मुख्यमंत्री, RSS और केंद्रीय नेतृत्व किस तरह से उन्नीस सौ अंठानवे से लगातार चली आ रही सत्ता और हिंदुत्व की इस प्रयोगशाला को बचा पाती है। सत्ता विमर्श ब्यूरो की रिपोर्ट।